जिज्ञासु मित्रों, बहुत बहुत अभिनंदन है आपका हमारे चैनल Divya Srijan Spiritual में। जैसा कि आपको विदित है कि प्रत्येक दिवस 9 बजे हम यहाँ पर लाइव चर्चा प्रारंभ करते हैं और आज भी प्रारंभ हो गया है। ठीक है, तो आज का जो विषय है स्त्री और मृत्यु को देख व्याकुल मत होना, एक समझिए एक स्टेटमेंट है। क्या है? कथन है। कथन किसका है? अष्टावक्र महागीता से, उस पर यह आधारित यह विषय लिया गया है। अष्टावक्र महागीता का सत्रहवां जो प्रकरण है उस पर आधारित। तो मित्रों, ये चलिए जो लोग पहले से उपस्थित हैं उनका अभिनंदन कर दे। अमृतपाल जी, अजित भाई पटेल, तरनजीत सिंह जी, राजराज देवरतन बलदावा जी, जोंती दत्ता जी, जगत नारायण जी, गोपाल शर्मा जी, कुसुम व्यास जी, महेश राम पिस्ता जी, मदन जाम्ब जी, मद जय श्री राम। ठीक है जी, साहिबराव पाटिल जी, राजू पाल जी, मदन जाम जी। चलिए जी, ठीक है। तो मित्रों, आज की चर्चा पर हम आगे चलेंगे और आप जुड़े बने इस लाइव से, इसका पूरा पूरा लाइव उठाएं। अष्टावक्र महागीता का सत्रहवां प्रकरण जिस पर आज यह व्याख्यान है और उसी का यह विषय है कि स्त्री और मृत्यु को देख व्याकुल मत होना। यह बात किस प्रकार से समझाई जा रही है, यह बात किस ओर इशारा करती है? बलवंत सिंह गोहिल, प्रणाम जी। ठीक है, तो यह बात जो है किस प्रकार से समझाई गई है, किस प्रकार से कही गई है, अष्टावक्र महागीता के अंदर हम उसकी चर्चा आज करेंगे। तो चलिए आइए इस पर चर्चा करें और आगे बढ़ें। और आगे बढ़ते हुए हम इन सबको जानें, समझें और स्वयं की आत्मा का विकास करें। तो मित्रों, क्या कहते हैं महर्षि अष्टावक्र, आइए हम उस पर विचार करते हैं। तेन ज्ञान फलम प्राप्तम योगाभ्यास फलम तथा तृप्त स्वच्छेंद्रियो नित्यमेकाग्री मते तु यः। तेन ज्ञान फलम प्राप्तम योगाभ्यास फलम तथा तृप्त स्वच्छेंद्रिय नित्यम एकाकी रमते तु यः। जो पुरुष नित्य तृप्त है, शुद्ध इंद्रिय वाला है और अकेला रहता है, अकेला रमता है, रमते, एकाकी रमते, जो एकांत में रमन करने वाला है, बाहर से नहीं अपने मन से, जो एकांत में रमन करने वाला है, जो पुरुष नित्य तृप्त है, शुद्ध इंद्रिय वाला है और अकेला रमता है, उसी करके ज्ञान का फल और योग के अभ्यास का फल पाया गया है। अब विंश तो इसका अर्थ नित्य तृप्त है, शुद्ध इंद्रिय वाला है और अकेला रमता है, उसी करके ज्ञान का फल और योग के अभ्यास का फल पाया गया है। तो योग का फल किसे मिलता है? क्या मात्र योग करने से मिल जाता है? जो पुरुष नित्य तृप्त है, शुद्ध इंद्रिय वाला है, जिसकी इंद्रियां शुद्ध हो गई हैं, एकांत में रमना जानता है, उसी को करके ज्ञान का फल और योग के अभ्यास का फल उसी को प्राप्त होता है। न कदाचित जगति अस्मिन् तत्वज्ञ हंता खिद्यति यतः एकेन तेन इदं पूर्णं ब्रह्मांड मंडलम। तत्वज्ञानी इस जगत विषय को कभी नहीं खेद को प्राप्त होता है। इस संसार में कभी भी ज्ञानी पुरुष खेद को प्राप्त नहीं होता है, चाहे उसे सांसारिक रूप से लाभ हो रहा हो या सांसारिक रूप से हानि हो रही हो, दोनों ही अवस्थाओं में वो खेद को प्राप्त नहीं होता, क्योंकि उसी एक से यह ब्रह्मांड मंडल पूर्ण है, उस आत्मा से पूर्ण है, उस तत्व से पूर्ण है जिसका ज्ञान उसने किया है। यह कोई भी विषय कभी नहीं स्वात्मा राम को हर्षित करते हैं, जैसे कि सलकी के पत्तों से प्रसन्न हुए हाथी को नीम के पत्तों पत्ते नहीं हर्ष को प्राप्त होते हैं। यह तु भोगेषु भुक्तेषु न भवति अधिवासित अभुक्तेषु निराकांक्षी तादृश भव दुर्लभः। जो भोगे हुए भोगों में आसक्त नहीं होता और अभियुक्त पदार्थ विषय और आकांक्षा रहित है, ऐसा मनुष्य संसार में दुर्लभ है। जो भोगे हुए भोगों में, अब ये देखिए, ये कितनी बड़ी विचित्र सी बात है। किसके लिए कहा जा रहा है? तत्वज्ञानी के लिए कहा जा रहा है कि जो भोगे हुए भोगों में भुक्तेषु भोगेषु आसक्त नहीं होता, अर्थात भोगों को भोगने के उपरांत भी उसे भोगों से आसक्ति नहीं होती। कितना स्पष्ट यहां पर लिखा हुआ है। और अभ्युक्त पदार्थ विषय आकांक्षा रहित है, ऐसा मनुष्य संसार में दुर्लभ है।
ठीक, तो जो भोगे हुए भोगों में आसक्त नहीं होता, जिसके अंदर आसक्ति नहीं है, तो पदार्थ विषय आकांक्षा रहित ऐसा मनुष्य संसार में दुर्लभ है। बुभुक्षु इह संसारे मुमुक्षु अपि दृश्यते भोग मोक्ष निराकांक्षो बिरला ही महाशय। भोग की इच्छा वाला और मोक्ष की इच्छा वाला इस संसार विषय में जो देखे जाते हैं, परंतु भोग और मोक्ष की आशा से रहित कोई बिरला महापुरुष है। एक या साधक की गति कैसी है, एक साधक की अवस्था कैसी है कि ना तो वो भोगे हुए भोग भोगने पर भी उसे भोगों में आसक्ति ना हो। यह राजा जनक की स्थिति है, इसलिए वो गृहस्थ में भी विदेही है, वो गृहस्थ होकर भी परम योगी है। तो जो भोगे हुए भोगों में आसक्त नहीं होता और अभुक्त आदर्श विषय आकांक्षा रहित ऐसा, और पदार्थों के विषय में जो आकांक्षा रहित है, ऐसा मनुष्य संसार में दुर्लभ है। ऐसा मनुष्य संसार में दुर्लभ है। तो बुभुक्षु रही संसार मुमुक्षु रपि दृश्यते। इस संसार के अंदर जो भोग की कामना वाले हैं और जो मोक्ष की कामना वाले हैं, दोनों ही भ्रमित हैं, क्योंकि दोनों आत्म स्थित नहीं है। जो आत्म स्थित है वो बाहर कहीं मोक्ष ढूंढेगा नहीं, और जो भोगों की कामना वाला है वो तो भोगों के पीछे भाग ही रहा है, भोगों का सुख भी उसे प्राप्त नहीं। लाभ तो उस ज्ञानी को है कि जो भोगों को भोग कर भी आसक्त नहीं हो रहा है। तो मित्रों, जीवन कैसा इस प्रकार से धर्मार्थ काम मोक्षेषु जीविते मरणे तथा कस्य अपि उदार चितस्य हेयोपादेयता नहीं। धर्म अर्थ काम और मोक्ष विषय जीने विषय और मरण विधि किस उदार चित्त को त्याग और ग्रहण नहीं। यह जो चार विषय है, धर्म अर्थ काम और मोक्ष का जो विषय है, और जो मरने का विषय है, मृत्यु का विषय है, किसी उदार चित्त को त्याग और ग्रहण नहीं, वो इसका त्याग और ग्रहण नहीं करते। ऐसा पुरुष संसार विषय संसार में दुर्लभ है जो धर्म अर्थ काम और मोक्ष और जीने मरने में उदासीन हो, अर्थात उसको सुखाकार दुखाकार वृत्ति ना व्यापे, अपने अद्वैत आत्मा में शांत होकर वह स्थित रहे। सुख दुख सापेक्षिक है, जिसको सुख होता है उसी को दुख भी होता है, जिसको दुख होता है उसी को सुख भी होता है।
तो यह हमें इस प्रकार से समझना है। कई बार इस पर चर्चा हो चुकी है मित्रों कि सुख के पीछे भागोगे दुख भी आपका संगी बनेगा, दुख भी आपका संगी बनेगा, दुख भी आपका साथी बनेगा। ठीक है। तो वांछा न विश्व विलय न द्वेषः तस्य च स्थितौ यथा जीविकया तस्मात् धन्य आस्ते यथा सुखम। विश्व के लय होने में और उसकी स्थिति में द्वेष नहीं है, इस कारण इच्छा नहीं है। धन्य पुरुष वह है जो यथा प्राप्त आजीविका द्वारा सुखपूर्वक रहता है। यथा प्राप्त जो उसको मिल गया। व्यर्थ में बहुत प्राप्त करने के लिए जो व्याकुल नहीं होता, क्योंकि व्यर्थ प्रयास कर कर भी उसे मिलना उतना ही है, उसे मिलना उतना ही है जितना उसके प्रारब्ध में है, जितना उसके प्रारब्ध में है, और उसकी स्थिति में द्वेष नहीं है। इस कारण धन्य पुरुष वह है जो यथा प्राप्त आजीविका द्वारा सुखपूर्वक रहता है, अपने प्रारब्ध को स्वीकार करता है। कृतार्थ अनेन ज्ञानेन इति एवं गलितधि कृति पश्यन श्रवण शृण्वन स्पृशन जिघ्रण अश्नन आस्ते यथा सुखम। इस ज्ञान से मैं कृतार्थ हूं, इस प्रकार गलित हुई है बुद्धि जिसकी, ऐसा ज्ञानिश पुरुष देखता है। मैं इस ज्ञान से कृतार्थ हूं, इस प्रकार गलित हुई है बुद्धि जिसकी, ऐसा ज्ञानी पुरुष देखता हुआ, सुनता हुआ, स्पर्श करता हुआ, सूंघता हुआ, खाता हुआ, सुखपूर्वक रहता हुआ, सुखपूर्वक रहता हुआ, ठीक है, वह उस आत्मा में ही रत रहता है, आत्मा में ही स्थित रहता है। मैं अद्वैत आत्मज्ञान द्वारा कृतार्थ हुआ हूं, ऐसी बुद्धि भी जिस विद्वान की उत्पन्न नहीं होती और आहारादिकों को करता हुआ भी जो शरीर सुख को उल्लंघन करके स्थित होता है और बाह्य इंद्रियों के व्यापारों के होने पर भी अज्ञानी मूर्खों की तरह खेद नहीं करता, और जो खड़ा हुआ, बैठा हुआ, चलता हुआ भी समाहित चित्त वाला है, वही धन्य है, वही ब्रह्म रूप है। शून्या दृष्टि वृथा चेष्टा विकलानि इंद्रियाणि च न स्पृहा न विरक्ति वा क्षण संसार सागरे। नाश हुआ है संसार रूपी समुद्र जिसका, ऐसे पुरुष में दृष्टि शून्य हो गई हो, व्यापार जाता रहा है, इंद्रियां विकल हो गई हैं, न इच्छा है और न वैराग्य है, न राग है न वैराग्य है।
अष्टावक्र महागीता की विशेषता है जो इतने स्पष्ट रूप से आत्मस्थित अवस्था का वर्णन यहां पर होता है विस्तार से। संपूर्ण गीता ही इस बात को समझाने में लगी हुई है आत्मस्थिति क्या है। ना तो भोग की कामना, ना ही मोक्ष की कामना, ना कोई राग्य, ना कोई वैराग्य, ना कोई ग्रहण, ना कोई त्याग। व्याकुल ना होता, ना जागृति, ना निद्राति, नोन्न मिलती ना मिलती अहो परदशा क्वापि वर्तते मुक्त चेतसः। ना जागृति ना निद्राति, न उन मिलती ना मिलती अहो परदशा क्व अपि वर्तने मुक्त चेतसः। न जागता है, न सोता है, न पलक को खोलता है और न पलक को बंद करता है। आश्चर्य है कि कैसी उत्कृष्ट दशा ज्ञानी को बरतती है। ठीक, न जागता है और न सोता है, न पलक को खोलता है और न पलक को बंद करता है। आश्चर्य है कि कैसी उत्कृष्ट दशा ज्ञानी को बरतती है। विद्वान ऐसे दिन में जागता नहीं, क्योंकि जो जागता है यह नेत्र के पलकों को खोले रहता है, अर्थात बाह्य विषयों को देखता है और स्मरण भी करता है। ज्ञानी बाह्य विषयों को ना देखता है और ना स्मरण करता है। वो उसका स्मरण नहीं रखता, उसकी स्मृति नहीं रखती, इसलिए वो विस्मरण करता है। सभी पूर्व ज्ञानों का विस्मरण करता है। वो शास्त्र अध्ययन करने पर भी अंत में शास्त्र का विस्मरण करता है, क्योंकि आत्मस्थिति तो तभी बनेगी। सर्वत्र दृश्यते स्वस्थः सर्वत्र विमलाशय समस्त वासना मुक्तः मुक्तः सर्वत्र राजते। जीवन मुक्त ज्ञानी सब जगह शांत हुआ, सब जगह निर्मल अंतःकरण वाला दिखलाई देता है और सब जगह सब वासनाओं से रहित विराजता है। पश्यन श्रुवन स्पृशन जिग्रन अशनन गृहणन वदन व्रजन हितानि हितय मुक्त एवं महाशय। देखता हुआ, सुनता हुआ, स्पर्श करता हुआ, सूंघता हुआ, खाता हुआ, ग्रहण करता हुआ, बोलता हुआ, जाता हुआ, राग द्वेष से छूटा हुआ, निश्चय करके ऐसा महात्मा पुरुष ज्ञानी है। देखता हुआ, सुनता हुआ, स्पर्श करता हुआ, सूंघता हुआ, खाता हुआ, ग्रहण करता हुआ, जाता हुआ, राग द्वेष से छूटा हुआ, निश्चय करके ऐसा महात्मा तो ज्ञानी हो सकता है। सब कुछ करता हुआ वह राग द्वेष से मुक्त है। विशेषता यह है, उसने ये त्याग दिया, उसने वह त्याग दिया, उसने ये कर लिया, उसने वो कर लिया, वह इन सब चक्करों में ना फंसकर इन सब चक्करों में ना फंसकर वह राग द्वेष से स्वयं को मुक्त रखता है। ना निंदति न च स्तौति न हर्षति न कुप्यति न ददाति न गृह्णाति मुक्त सर्वत्र नीरस। न निंदति न च स्तौति न हर्षति न कुष्यति न ददाति न गृह्णाति मुक्त सर्वत्र नीरस। न निंदा करता है और न स्तुति करता है, न हर्ष को प्राप्त होता है, न क्रोध को, न देता है न लेता है। ज्ञानी सर्वत्र दस रहित है। ठीक। सानुरागाम स्त्रियं दृष्ट्वा मृत्युयं वा समुपस्थितम अहवि हवालमना स्वस्थः मुक्तः एव महाशया। प्रतियुक्त स्त्री को और समीप से मृत्यु को देखकर भी, प्रतियुक्त सानुरागम स्त्रियम प्रतियुक्त प्रेम करने योग्य स्त्री अथवा स्त्री पुरुष को देखकर और समीप में स्थित मृत्यु को देखकर, मृत्यु को नकट निकट आया हुआ देखकर भी व्याकुलता रहित होता हुआ और शांत होता हुआ महापुरुष निश्चय करके ज्ञानी है। सुख दुखे नरे नार्याम सप्तसु च विपत्सु च विशेष न एव धीरस्य सर्वत्र समदर्शिन। सुख विषय, दुख विषय, नर का विषय, नारी का विषय, नारी में सुख में, दुख में, नर में, नारी में, संपत्तियों में, विपत्तियों में सर्वत्र समदर्शी रहने वाला ज्ञानी का भेद वही है। न हिंसा न एव कारुण्यम न औदित्यम न च दीनता न आश्चर्यम न एव च क्षोभः छिन्न संसरणे नरे। छिन्न हुआ संसार जिसका मनुष्य में न हिंसा है, न दयालुता है, न अनम्रता है और न दीनता है, न आश्चर्य है, न क्षोभ है। जीवन मुक्त न विषय में द्वेष करने वाला होता है, न विषयों में लोभी होता, अर्थात वह विषयों से घृणा भी नहीं करता, वह संसार के विषयों से घृणा भी नहीं करता और वह संसार के विषयों में लोभ भी नहीं करता। सदा आसक्ति रहित मन वाला होता हुआ प्राप्त और अप्राप्त वस्तु को भोगता है। समाधान समाधान हिताहित विकल्पना शून्य चित्त न जानाति कैवल्यम इव संस्थितः। बाहर से शून्य चित्त वाला ज्ञानी समाधान और अलमाधान हित और अहित की कल्पना को नहीं जानता है, परंतु मोक्ष रूप सा स्थित है। निर्मम निरहंकार न किंचित इति निश्चित अंतर्गत गलित सर्वाशः कुर्वन अपि न लिप्यते। अभ्यंतर में गलित हो गई है सब आशाएं जिसकी, ऐसा पुरुष ममता रहित है, अहंकार रहित है, कुछ भी नहीं ऐसा निश्चय करता है। कर्म करता हुआ भी लिपायमान नहीं होता, वो संपूर्ण कर्मों को करता हुआ भी लिप्त नहीं होता, यही उसकी विशेषता है। लेकिन हम कपड़ों से ज्ञानी को पहचानना चाहते हैं, हम संस्थाओं से कि फलाना व्यक्ति फलानी संस्था से दीक्षित हो गया तो ज्ञानी हो गया, वाह भाई।
इस आधार पर आप ज्ञान की परिभाषा लिखना चाहते हो, पर फिर और वह जो ज्ञान दे रहे हैं उसको मोनोपोली, अपनी मोनोपोली थोप रहे हैं उसके ऊपर। ठीक है, तो गलित हुआ मन जिसका ऐसा ज्ञानी, मन के प्रकाश से, चित्त की शांति से, स्वप्न और जड़ता अर्थात सुषुप्ति से वर्जित होता हुआ भी किस अनिर्वचनीय दशा की प्राप्त होता है। तो गलित हुआ मन जिसका ऐसा ज्ञानी, ना जिसका मन द्वेष के प्रति, ना जिसका मन राग के प्रति आकर्षित हो, चित्त को शांत रखने वाला और भोगों को भोगता हुआ भी भोगों में अनासक्त रहने वाला, भोगों को भोगता हुआ भी भोगों में अनासक्त रहने वाला, वह ज्ञानी पुरुष है। तो जो इस प्रकार से जानता है, जो इस प्रकार से अपने जीवन को जीता है, ना तो वह अग्निकर्मों का त्याग करता है, ना तो वह हमें जो है ना अग्निकर्मों का त्याग करेगा, ना वह गृहस्थ का त्याग करेगा। वह तो एक साधारण रूप में रहते हुए भी स्वयं को राग द्वेष से अलग रखेगा। लेकिन हम पहचान बनाना चाहते हैं इस आधार पर कि भाई कोई साधु वेश में हो तभी तो ज्ञानी होगा, ऐसे कैसे हो सकता है? स्वतंत्रता है आपकी, अगर वेश से मानना चाहते तो वेश से मानो, वेश से मानकर क्या हो जाएगा? ठीक है मित्रों, तो चलिए हम चले फिर आपके विषयों पर, आपके कमेंट पर। हम्म, तो क्या कह रहे हैं, स्पष्ट कहा करें तो बहुत अच्छा है। अब से प्रश्नों का थोड़ा ध्यान दिया जाएगा। एक जो नए लोग प्रश्न करेंगे उनको प्राथमिकता पहले मिलेगी। ठीक है जी, नए लोगों के प्रश्नों को प्राथमिकता पहले मिलेगी। ठीक है जी, क्योंकि फिर वो बाद में कई बार वो रह जाते हैं तो फिर वो कंप्लेन भी करते हैं कि भाई आपने हमारे प्रश्न को नहीं पढ़ा, हमारे प्रश्न को नहीं पढ़ा। तो राधे श्याम दीक्षित जी क्या कह रहे हैं, does ghost Pitar and Brahma have only three elements fire, air and Akash and do not have earth and water as it is told by some Mahatma and sadhus? Does ghost Pitar and Brahma have only three elements fire? नहीं जी, ऐसा नहीं।
ऐसा नहीं, अपंचीकृत रूप में पांचों तत्व होते हैं। क्योंकि देखिए, जब कोई बात कोई साधु महात्मा कहते हैं, वो किस आधार पे कहते हैं या तो वही जाने। मैं आपको शास्त्र आधार पे बोल रहा हूं, मैं शास्त्र आधार पर, वेदांत शास्त्र के आधार पर विवेक चूड़ामणि में सूक्ष्म शरीर का जो वर्णन है उस आधार पे बोल रहा हूं कि सूक्ष्म शरीर का निर्माण अपंचीकृत पंच तत्वों से ही होता। पंचीकरण का सिद्धांत वहां आ जाता है। पंचीकरण से कोई सूक्ष्म तत्व जो है वो सामने आ जाती है, ठीक है, सामने आ जाती है, तो पंचीकरण का सिद्धांत वहां आ जाता है। तो चलिए मित्रों, इस पर हम चलें। हो गया। क्या कल्कि अवतार सच में जन्म ले चुके? आप सुनिए ना, वो जो वीडियो कल्कि अवतार पर है पूरा सुनिए। लोग पूरा सुन नहीं रहे हैं और कमेंट किए जा रहे हैं, ठीक है, पूरा सुन लीजिए, अंत तक उसको सुन लीजिए, तब समझ में आएगा कि उसमें क्या कहा गया है। तो ये प्रश्न आप करेंगे ही नहीं, क्या कल्कि अवतार जन्म ले चुके हैं, ये प्रश्न आप कभी करेंगे ही नहीं उस व्याख्यान को पूरा सुनने के बाद। काफी लोगों ने उसे सुना है, चलिए अच्छी बात है, कम समय में काफी ज्यादा व्यूज भी उस पर बढ़े हैं, लेकिन पूरा नहीं सुनते हैं लोग और फिर कमेंट करते हैं। इसलिए मैंने वहां पर कमेंट भी पिन कर दिया है कि लिसन कंप्लीटली देन कमेंट, ठीक है, पूरा सुनिए। यह प्रश्न नहीं उठेगा कल्कि अवतार ने जन्म लिया है कि नहीं जन्म लिया है, इस प्रश्न को खत्म करने के लिए ही वह व्याख्यान है और उसमें स्पष्ट रूप से बताया गया है कि क्यों कोई फर्क नहीं पड़ता कि कल्कि अवतार जन्म लेंगे कि नहीं लेंगे, या ले चुके हैं नहीं, नहीं ले चुके हैं। आपको क्या करना है, अगर ले चुके हैं नहीं लिए हैं तो क्या करना है, हर अवस्था में आपको की स्थिति क्या होनी चाहिए वहां वर्णित है, उसको पूरा सुन लीजिए, ठीक है। गुरुजी जैसे कहा जाता है कि बूंद सागर का रूप होगी तो पहले जीव अपने पूर्ण आत्मा के स्वरूप में सहित हो जाए तो ही उसे कहा जाएगा कि वो बूंद बनी है और शरीर को में पर फिर बूंद सागर होगी। बूंद सागर, इससे ये एक उपमाएं हैं, यह मात्र उपमाएं हैं और कुछ नहीं है, ठीक है। तो बूंद और सागर, सागर का रूप होगी तो पहले जीव अपने पुराण आत्मा के स्वरूप में स्थित हो जाए तो ही उसे कहा जाएगा कि वो बूंद बनेगी और शरीर छोड़ने पर फिर बूंद सागर। शरीर छोड़ने पर क्यों? स्थूल देह छोड़ने पर कोई बूंद सूक्ष्म शरीर का मोक्ष नहीं होता, ठीक है, स्थूल शरीर त्यागने से। स्पष्ट नहीं है आपकी बात, स्पष्ट नहीं है।
चलिए फिर दोबारा बूंद बनेगी, दोबारा सागर बनेगी, वही बूंद नहीं बन सकती, कई बूंदें बन सकती हैं। सृष्टि का कोई सीमा नहीं है, उसकी रचना का कोई अंत नहीं है। ओम नमः शिवाय। ज्योति दत्ता जी, शिवायो जय सिया राम राज्य श्री कृष्णा जय। हमारी आदरणीय गुरुजी प्रणाम। जीवन में मृत्यु निश्चित है तो लोग क्यों इसमें इतना घबराते हैं? क्या स्त्री के बिन किसी का जीवन अधूरा हो सकते हैं? स्त्री के बिना किसी का जीवन अधूरापन तो देखिए, जब तक हम अपने आप से जुड़े नहीं हैं तब तक अधूरापन रहेगा ही रहेगा, अधूरापन रहेगा ही रहेगा। ठीक है, अपने आप को जानना जरूरी है। तदद्रष्टु स्वरूपे अवस्थानाम, उसी से ही पूर्णता आएगी। आपका प्रवचन अद्भुत है, सुबह से इंतजार कर रहे हैं, कृपया आज जल्दी आने का कष्ट करें, आपकी कृपा से। वह ठीक है जी, आ गए, हो गया, ठीक है। सादर नमन। मानव जीवन में चित्त में समय हुई सभी मेमोरी से कैसे डिलीट किया जाए, निरोध करना पड़ेगा। चित्तवृत्ति का निरोध का अभ्यास। ऐसा लगता है कि सतगुरु महापुरुष संतों महात्माओं की शिक्षा का असर मानव पर कुछ भी नहीं पड़ा। हमें से तो बेहतर फिर जापान है जहाँ पर कोई दुराचारी अपराध नहीं घटता। या तो हम यहाँ बैठे बैठे कह रहे हैं, लेकिन ऐसा कैसे हम कह सकते हैं कि वहाँ कुछ भी नहीं घटता? हाँ ठीक है, घटनाएं कम हो सकती हैं लेकिन बिल्कुल ना होती हों, ऐसा भी कह देना शायद उचित ना हो। अदालतों को हटा दी जाए तो क्या हम सभ्य रह सकते हैं? कौन कह रहा है? कानून अदालत होने चाहिए, लेकिन उसको लागू करने वाले लोग भी बहुत अच्छे होने चाहिए, बहुत उत्कृष्ट होने चाहिए। चलिए मित्रों, आप एक कमेंट पढ़े गए, थोड़ा जल्दी में ही मैंने पढ़ा है, आप कुछ करेंगे तो अभी और मैं उस पर चर्चा थोड़ी बहुत कर दूंगा, लेकिन अभी चर्चा खत्म नहीं है और चर्चा करने वाली है। चलिए, चर्चा का जो विषय है, अभी का जो चर्चा का जो विषय है मैं जो ले रहा हूं, वैसे विचार था कि मैं इस पर पूरा वीडियो भी एक बार लेकर आऊंगा इस विषय के ऊपर कि जो भी ध्यान साधना का जो कोर्स यहाँ पर चलता है, JUPITER MEMBERSHIP और सन MEMBERSHIP के अंतर्गत जो भी साधना का जो कोर्स सिखाया जाता है, जो भी बताया जाता है, जो भी जानकारी यहाँ पर दी जाती है साधना के कोर्स के अंतर्गत, वह सब जो टेक्निक्स हैं, वह सब जो विधियां हैं, वह कहाँ से हैं? वह शास्त्रों से हैं।
ठीक है, शिव संहिता से है, विज्ञान भैरव तंत्र से है, घेरंड संहिता से है, घेरंड संहिता के कुछ प्राणायाम की विधियां हैं, और ये सारी चीजें शास्त्रों से सारी विधियां जो आपको उसका एक सेट है, वो मैं अपने अनुभव पर उस सेट को तैयार किया है और जो लोग अभ्यास कर रहे हैं वो बहुत ही लाभान्वित हो रहे हैं, वो बहुत ही अच्छा अनुभव कर रहे हैं, वह बहुत ही लाभान्वित हो रहे हैं, वह बहुत ही अच्छा अनुभव कर रहे हैं। ठीक है मित्रों, तो यह हमें उसका लाभ हमें उठाना चाहिए। वह कोई मेरा ऐसा ना समझे कभी भी कि वह जो है मेरा जो है डिस्कवर कर दिया गया है, मैंने उसको ढूंढ लिया है या मैंने उसको खोज लिया है, ऐसा कुछ भी नहीं है। वो सारी विधियां पहले से हैं, लेकिन वो एक सेट बनाया गया है कि उसका सही से प्रैक्टिस आदमी कर सके, उसके अभ्यास को कैसे करना है वो उसमें बताया गया है। तो कभी भी मैंने यहाँ पर यूट्यूब के मंच पर कभी भी मैंने यह चैलेंज नहीं किया है कि यह मेरा कोई, मैंने इसका डिस्कवरी कर दिया है। तो किसी ने मुझको ऐसे कहा कि भाई ये आपने कहीं से नकल कर कर, क्या नकल कर कर भाई शास्त्रों में लिखा हुआ खोल के दिखा देंगे, खोल के दिखा देंगे कहां पर। हम अपना जो जो खुद में जो हम समझते हैं वो हम उन्हीं को बताते हैं जो बहुत नजदीक आ जाते हैं और जिनके बारे में हम सब जानते हैं। ठीक है जी, नहीं तो जो भी औपचारिक रूप से चाहे वो यहां पर आए, केंद्र पर आए, यहां पर अपना ध्यान वो करने के लिए, और कई लोग आ चुके हैं यहां पर आपके कई इसमें जगत नारायण जी हैं और कई लोग हैं जो यहां पर केंद्र पर आकर जिन्होंने साधना सीखी है। पटना के अंदर साधना केंद्र है और भी जगहों पर है, अभी हम यहां पर जागृत नहीं बताना चाहते, कुछ कारण है जिस कारण से नहीं बताना चाहते कहां पर है। तो जो है यहां पर आकर कई लोग जो अभी लाइव यहां पर ज्वाइन बैठे हुए हैं, उन्होंने यहां पर आकर साधना सीखी है। ठीक है, अभी तो मुझे जगत नारायण जी दिखाई दे रहे हैं और भी एक दो लोग हैं जो कि यहां आ चुके हैं। जोगिंदर पंडित जी आज नहीं दिखाई दे रहे हैं, प्रतिदिन आते हैं। यहां पर आकर उन्होंने साधना ज्ञान उन्होंने प्राप्त किया है। ठीक है, उन्होंने प्राप्त किया है। और उन्होंने कैसे प्राप्त किया है? समय निकालकर किसी दूर स्थान से, कहाँ रहते हैं उनका निजी विषय है तो मैं नहीं बताना चाहूंगा वो किस शहर में रहते हैं, शायद उन्हें अच्छा ना लगे, लेकिन दूर से आकर, नहीं भी तो कम से कम 500 किलोमीटर की दूर शहरों से आकर वो यहां पर आए, रुके। और ऐसे कई लोग हैं जो लाइव सेशन में भी मुझे ज्वाइन करते हैं और उन्होंने यहां पर साधना ज्ञान सीखा। कैसे सीखा? बिल्कुल निःशुल्क।
कोई शुल्क नहीं। हाँ, अपनी इच्छा से उन्होंने कुछ दान दक्षिणा किया था कि जी हाँ, हम आपसे ले रहे हैं, सीख रहे हैं, तो हमारा ये बनता है, लेकिन बिल्कुल निःशुल्क। वो आपको जवाब दे देंगे। मैं चाहूंगा कि जगत नारायण जी बताएं यहां पर कि भाई कैसे उनको यह प्राप्त हुआ। ठीक है, तो बिल्कुल निःशुल्क दिया गया है, लेकिन ऑनलाइन सिस्टम में, ऑनलाइन सिस्टम। और पहली बात कि किसी महानुभाव ने, उनको भ्रम है कि वो ब्रह्मज्ञानी हो गए हैं, उनको भ्रम हो गया है कि वो ब्रह्मज्ञानी हो गए हैं। तो ब्रह्म ज्ञान तो हम क्यों कहें जब आदि गुरु शंकराचार्य कह रहे हैं कि तुरिया के नीचे ब्रह्म ज्ञान नहीं होता, तो फिर तुरीय अवस्था से पहले कोई ब्रह्म ज्ञान डिक्लेयर कैसे कर सकता है? ठीक है, शंकराचार्य का अपमान हो जाएगा फिर तो ऐसा कह देना। तो इसीलिए मार्ग है, निश्चय ही ब्रह्म ज्ञान का मार्ग कह सकते हैं, ब्रह्म ज्ञान नहीं कह सकते। तो अब हम आगे इसको समझ लें कि किसी ने कहा कि नहीं आप ये सब नकल उकल करके आपने कहीं से सीख लिया है और आप बता रहे हैं। शास्त्रों में लिखा हुआ भाई, सारी टेक्निक, सारी विधियां शास्त्रों में वर्णित है। कहां से साधना है, कहां से क्या करना है, मैंने थोड़ी बहुत जो भी जाना है, मुझे लगा, मुझे अपनी साधना से मैं आपको बता रहा हूं, आपको पसंद लग, आता है, आपको जरूरी लगता है कि हाँ हमें ये सब जानना चाहिए तो जानिए। ठीक है, जानना चाहिए तो आप जानिए, ये आपकी आवश्यकता है। हमारा कार्य है आपको प्रेरित करना, पंथवाद से हटकर, पंथवाद से हटकर। जनक और अष्टावक्र की चर्चा क्या कह रही है? कोई पंथवादी चर्चा नहीं है, कोई संस्थानवादी चर्चा नहीं है। ठीक है, तो जो ये कह रहे हैं कि किसी से नकल कर कर, तो भैया जिससे नकल किया था क्या उसका अपना था क्या? प्रश्न ये उठता है, क्या उसका अपना था? उसने कहां से नकल करके बता दिया? तो यह सारी बातें आ जाती है, इसलिए इस पर जब भी चर्चा करें व्यक्तिगत रूप से ही करें तो अच्छा होगा, नहीं तो कई बार कुछ लोग चर्चा करते हैं तो फिर उनकी चर्चा को मुझे लाइव में ले आना पड़ता है कि सब लोगों को बताया जा सके कि सत्य क्या है। जो भी मैं आपको बता रहा हूं, मैं आपसे सीधा कहता हूं, जितने भी लोग मुझे सुनते हैं, मैं जो भी बता रहा हूं, मैं जो अपने अनुभवों से जानता हूं, जो मैं समझता हूं, वो मैं आपको बता रहा हूं। जो मैं सही समझता हूं और जो शास्त्रों से मुझे अध्ययन कर कर जो बातें सही लगती हैं कि हाँ भाई शास्त्र तो इसी दिशा में ले जा रही हैं, यह बात बहुत सही लग रही है कि आत्मा की ओर बढ़ो, आत्मज्ञान की ओर आगे बढ़ो। और यह व्यक्ति का व्यक्तिगत विषय है, यह संस्थानीय विषय नहीं है।
व्यक्तिगत विषय है, आगे बढ़े, आत्मज्ञान की ओर वो आगे बढ़े। मैं आपको अपने अनुभव से बता रहा हूं, ये किसी संस्था अगर होता तो मैं भी किसी संस्था का ये लॉकेट पहनकर, बैच कपड़े उपड़े पहनकर बैठता कि भाई I am representing them. मैं तो नहीं कह रहा, मैं तो यह भी नहीं कह रहा कि तुम किसी से जुड़ जाओ और संस्था से जुड़ जाओ, साधु बन जाओ, सन्यासी बन जाओ, प्रेमी बन जाओ, ठीक है। मैं अपना अनुभव आपसे शेयर कर रहा हूं बस। योग मार्ग का अपनाओ, ये मेरा व्यक्तिगत रुचि है, योगी होना और व्यक्तिगत रुचि है, मैं जो सही मुझे लग रहा है मैं कर रहा हूं, ठीक है। आपको जानना है, आपको समझना है, आप जानिए, समझिए, संपर्क कीजिए, आपको सही लगता है नहीं लगता है। नकल करके बोलने वाली बात, पूरी अष्टावक्र गीता तो मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूं, आप कैसे नकल करना कहेंगे तो उसे क्या कहेंगे जो कि शास्त्रों का आधार लेकर पता नहीं कौन कौन सी लोग दुकानें चला रहे हैं, उसे क्या कहेंगे। तो इस साधना को, जो साधना आपको JUPITER MEMBERSHIP, SUN MEMBERSHIP में दी जाती है, वह सब शास्त्र सम्मत साधनाएं हैं, ठीक है, वो ली गई हैं बिल्कुल। वो प्रैक्टिसेस ऐसा नहीं है, हम क्यों, अगर मैं कुछ निजी जानता भी हूं, अगर मान लीजिए मुझे कोई विशेष टेक्निक पता है ध्यान की गहराई में डूबने का, जाने का, निजी रूप से व्यक्तिगत रूप से जानता भी हूं, तो मैं कभी भी आपको ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर नहीं बताने वाला जब तक आप मेरे व्यक्तिगत संपर्क में पूरी तरह से ना आ जाएं। मैं उतना ही बताऊंगा आपको जो कि शास्त्र सम्मत है, शास्त्रों के द्वारा जिस पर मोहर लगाया गया है। जगत नारायण जी बहुत धन्यवाद। जगत नारायण जी ने यहां पर कमेंट कर दिया कि बिल्कुल मुझे निःशुल्क मिला है, लिख दिया उन्होंने, ठीक है। ऐसे और भी कई मित्र हैं, मित्र ही कहता हूं मैं सामान्य रूप से, हाँ लोग कहते हैं, उनको लगता है कि हाँ भाई हमें गुरु जी कहना चाहिए, तो कई लोग कहते हैं मैं किस किस को मना करूंगा, लेकिन यह विषय शास्त्रों का है। हाँ, मैंने अगर कहीं से किसी से जाना है तो उन्होंने भी यही कहा है कि यह मेरा नहीं है, यह शास्त्रों का है, ठीक। उन्होंने भी यही कहा, उन्होंने यह दावा नहीं किया मुझे कि यह तो हमारी है, लेकिन उनके चेले हैं कुछ, उनके कुछ चेले हैं, कूप मंडूक, कुएं के मेंढक, ठीक है ना, कुएं के मेंढक जो हैं, उनको वो दावा करने में लगे रहते हैं, वो अपनी मोनोपोली साबित करने में लगे रहते हैं।
ठीक है, तो इसीलिए अभी थोड़ा सा मैं बोल के जा रहा हूं, स्पष्ट कर कर, जरूरत पड़ेगा तो तथाकथित व्यक्तित्वों को सामने लाकर मैं हर बात बोल जाऊंगा। हो सकता है कि वो भी ऑनलाइन सुन रहे हो, देख रहे हो, नाम लाकर फलाना व्यक्ति ने ये कहा है, ये बोला है, उसको ये जवाब दिया जा रहा है। वीडियो तो मैं जरूर लाऊंगा भविष्य में इस विषय के ऊपर, आज थोड़ा सा बोल के खत्म कर रहा हूं ताकि किसी ने कुछ कहा है ऐसा तो फिर खुल्लम खुल्ला बोलना शुरू करूंगा। ठीक है जी, सीधी सी बात मैं बता रहा हूं। और जब बोलना शुरू करूंगा खुल्लम खुल्ला तो पता चलेगा कि कौन व्यापार कर रहा है। संस्थाएं जो खुले मंच से कहती थीं कि हम व्यापार नहीं करते, पांच साल दस साल बाद पता चलता है कि व्यापार के अलावा दूसरा कुछ नहीं करते। क्या नहीं बेचते और किस नाम पर बेचते हैं? संस्थाएं अपना प्रोडक्ट गुरु सेवा के नाम पर बेचती हैं। आने वाली संगत से कहा जाता है हमारा प्रोडक्ट खरीद लो, ये प्रसाद है। बाहर से सत्संग चल रहा होता है, अंदर से कुछ और चल रहा होता है। ठीक है, अंदर से कुछ और चल रहा होता है। तो इसलिए नहीं जी, अभी S B G your Sadhana centre in Delhi, what is JUPITER course? JUPITER course online available है। क्योंकि देखिए ऑनलाइन अवेलेबल क्यों है और ऐसे क्यों है, क्योंकि वो साधना कोर्स ऑनलाइन तो कोई भी देख सकता है ना, कोई भी देख सकता है, लेकिन कोई देखे, दो मिनट देखे और दो मिनट देख के निकल ले, उसके लिए नहीं है ये। इसीलिए इसकी फीस है, इसकी फीस है। नहीं तो उतनी साधना अगर आपको सही तरीके से कराई जाए हफ्ता भर के अंदर, पंद्रह दिन के अंदर, तो पंद्रह दिन रहने का, रहने का खर्चा और क्या-क्या खर्चे आपके लग जाएंगे। ठीक है, तो वह एक उसकी फीस है चार हजार रुपये JUPITER MEMBERSHIP के लिए, और वह मामूली है उसके हिसाब से, जितनी वीडियोस उसके अंदर है उस हिसाब से वो बहुत ही मामूली है। तो यह समझ लेना चाहिए, यह विचार कर लेना चाहिए और इस पर विचार कर कर ही हमें कुछ कहना चाहिए, कुछ बोलना चाहिए। ना पता हो तो ना बोलना चाहिए। कुएं का मेंढक ही बनकर रहना है तो मत बोला करो, टर टर मत किया करो।
जब उनको समस्या होती है तो फिर वो फिर से अपना, अपनी संस्थानीय भाषा में बोलना शुरू कर देते हैं। तो यह हमें विचार कर कर ये चलना चाहिए। और जो भक्ति का विषय, यही तो बात है ना, कल भी बात हुई थी, अमृत सिंह जी ने पूछा था परोक्ष अपरोक्ष भक्ति का क्या मतलब है? प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष। प्रत्यक्ष से जो दिखने वाला है, जो दिखने वाला है, मुंह मुंडाए भय सन्यासी वाला जो है, दाढ़ी बाल बढ़ाने वाला जो भक्त है, जो दिखने वाला है उसकी बात, और अप्रत्यक्ष जिसका हो रहा है, योग है, भक्ति है, करना है, हमें सत्य को प्रतिपादित करना है, सत्य दुनिया के समय लाना है। और जो मुझे उचित लगता है, जो मुझे अपने अनुभव से उचित लगता है, अगर मैं ये बार बार आपसे कहता हूं कि सहज रहो, साधारण रहो, अष्टावक्र महागीता का आधार लेकर, श्रीमद् भगवद गीता का आधार लेकर अगर मैं कहता हूं तो सिर्फ यही नहीं, मैं खुद बहुत घूमने के बाद बचपन से, थोड़ा सा बता दूं, आश्रमों के चक्कर मैंने बहुत लगाए हैं। एक दो आश्रमों में बचपन से बोल रहा हूं, किसी के यहां कुछ वर्ष ज्यादा बिता लिया तो उनका वो क्या मेरे ऊपर दावा ठोक देंगे? उनकी है इतनी हिम, क्या कहते हैं, औकात कहते हैं उसको, ठीक है। बचपन से कई आश्रम, कई साधु संत, चलता रहा, चलता रहा, चलता रहा, आश्रमों की स्थिति देखते रहे, देखते रहे, देखते रहे। अब आपको बता रहे हैं, तब आपको ये सब बातें बताई जा रही हैं, वो अनुभव से निकल के आ रही हैं। तो यह आप अच्छी तरह से समझ ले, जान ले। चलिए किसी दिन और बढ़िया से इस विषय पर आएंगे, चर्चा करेंगे। अभी चलते हैं, अभी समय हो रहा है। हाँ, इसको अच्छा ना लगे मत सुनो, वरना विरोध में जीवन नष्ट ना, ना जीवन नष्ट हो जाएगा, ठीक ना। ठीक गुरुजी, आपका जन्म कहाँ हुआ? मेरा जन्म देश की राजधानी दिल्ली में हुआ, वर्तमान राजधानी दिल्ली में हुआ, ठीक है। तो जन्म तो वहीं का हुआ। चलिए ठीक है, चलते हैं मित्रों, विदा लेते हैं आज के व्याख्यान से, और कल फिर हम जरूर एक विशेष व्याख्यान लेकर, आज थोड़ा सा कुछ जल्दी में भी हूँ तो इसलिए क्षमा करता हूँ अगर किसी के कमेंट मैंने सही से ना पढ़े हों, पूरे ना पढ़े हों तो।
कभी-कभी थोड़ा सा समय की कुछ दिक्कत आ जाती और बोलने का मन है मेरा इसी विषय पर जो चर्चा चल रही थी खुलकर, लेकिन मैं समय की ओर भी देख रहा हूँ, थोड़ा सा और बोल भी रहा हूँ, तो मुझे लगता है कि आधा अधूरा बोलूंगा तो फिर ठीक नहीं होगा। किसी दिन पूर्ण रूपेण, मुझे लगता है कई लोग मुझसे कहते हैं कि आप गुरु के ऊपर बताइए, गुरुवाद पर बोलिए, पाखंड पे बोलिए, जो समाज में जो पाखंड फैला हुआ उस पर बोलिए। नहीं बोलते, लेकिन एक बार आएंगे जरूर, पूरा सीरीज लेकर आएंगे, एक नहीं कई व्याख्यान लेकर आएंगे और एक एक पॉइंट पर बोला जाएगा। तो चलिए इसी के साथ हम विराम देते हैं इसको। बहुत बहुत धन्यवाद।